मेरे चैनल कॉमर्स गूजी पर और आज हम बिजन्स का न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर फॉर प्लानिंग वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि जो यह नोट्स मैंने बनाए हुए है यहां यह साथ साथ आप नोट करते जाएएगा तो चलिए है अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर फॉर प्लानिंग प्लानिंग हमारी क्या है इंट्रोडक्शन में क्या है बिड़ा सभी कंपनीज या सभी ओगनाइशन चाहे वो गवर्मेंट की हो चाहे वो प्राइवेट बिजनिश हो सबको प्लानिंग की जरूँद है क्यों है जरूँद? क्योंकि जो हमारे सपने होते हैं अपनी सेल को बढ़ाने का, ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का, हमें बिजनस में सकसेस पाने का यह हर एक बिजनसमेन का सपना होता है, इस सपने के लिए उसे प्लानिंग करना बहुत जरूरी होती है उसे सोचना पड़ता है future में उसे क्या करना है उसे क्या चीज पहले करनी है क्या चीज बात में करनी है किस चीज को avoid करना है किस चीज को avoid नहीं करना है यह सभी एक planning का हिस्सा होता है तो कहा जाए planning क्या है इससार तो decide what to do how to do and when to do planning ये decide करता है कि क्या करना है कैसे करना है और कब करना है इस सभी को planning का हिस्सा कहते हैं ये तो हमारा planning का introduction है उसके बाद चूह भात करता हूँ planning की meaning क्या है planning का मतलब कि sir अब एक चीज़ देखो यहां आपको एक डाग्राम दिख रहा है यह एक person यहां ख़ड़ा हुआ है यह हमारा business है यह business की present position है और यह हमारे business की future association है यह present position है यह future position है आपको दिख्रहा हुआ है इसमें और इसमें तोड़ा सा फरक है तो इसके बीच का जो gap दिख रहा है यहमारा कया है planning है हम ।पिजिक करते हैं कि अभी हमारा business ऐसा है और इस business को ऐसा पहुचाने के लिए हमें क्या का करना है और पहले से हम decide करते हैं कब करना है, कैसे करना है किस के लिए करना है, क्या चीज नहीं करनी है यह हमारी क्या है यह हमारी planning का हिस्सा है तो sir planning की meaning क्या हुई कि thinking in advance what is to be done when is to be done and how it is to be done यानि कि पहले से ही हम सोचते हैं कि हमें क्या करना है कैसे करना है कब करना है और किस से करवाना है simple words में कहा जाए कि planning हमारा एक gap होता है यह gap आपको देख रहा है कि जहां हम आज stand करते हैं और जहां हम कल stand करना चाहते हैं क्या है meaning planning is the gap between where we are standing today and where we want to reach यानि कि आप अभी आपकी financial position या business की position क्या है और आप future में अपनी position क्या रखना चाहते हैं इसके बीच ये gap को हम क्या नाम दे रहे है sir planning तो ये तो हमारा planning का introduction and meaning है दोबारा एक बार देख लेंगे कि sir क्या है planning कोई भी company हो चाहे वो private हो चाहे वो public हो चाहे वो छोटी company हो चाहे वो बड़ी company हो सभी को planning की जरूद तो है क्यों है जरूद क्योंकि हमारे सपने होते हैं हमें ज्यादा profit हो हमारी ज्यादा sale हो हमारे business का expansion हो हमारी growth हो इस सबी के लिए हमें planning करनी पड़ती है पहले से ही सोचना पड़ता है क्योंकि अगर कोई भी business without planning के चल रहा है आपको मालूम ही नहीं है कि आपको कल क्या करना है आपको परसो क्या करना है आपको अपने कैसे कैसे objective पूरे करने है तो आपका business successfully run नहीं कर सकता इसी को हम planning कहते है एक बार फिर देखें है क्या है planning sir यह thinking and advance what is to be done मतलब पहले से ही decide करें क्या करना है कब करना है कैसे करना है और किसके लिए करना है तो planning हमारा एक gap होता है जहां हमारी आज़ की position है और जहां हमारी future में पहुँचना चाहते है यह notes पड़ा साथ साथ हम note कर लेना अभी note नहीं कर पा रहे आगे वीडियो में पड़ी रही इसको pause करके notes अच्छे से याद से note कर लेना यह तो हो गया हमारा planning का introduction और planning की हमारी meaning अब हम बात कर लेते हैं इसके features business में आपको हर chapter के features मिलेंगे यह मिलेंगे तो features आपको याद नहीं करने रटने नहीं है समझने है features का मतलब क्या है वो quality जो जो उसमें present रहती है एक line मैंने यहां लिखी है कि plan are always developed for a fixed time period as no business can go on planning endlessly मतलब क्या है कि जब भी हम planning करते हैं तो हम planning को बारवा develop करते हैं क्योंकि हम जब एक plan मराते हैं तो इसकी एक time period होता है हो सकता है वो plan एक महीने काम करें हो सकता है वो एक दिन काम करें हो सकता है एक हफते काम करें तो हमारा planning बारवार करनी पड़ती क्योंकि हमारा business में एक planning कभी भी end तक काम नहीं करेगी हो सकता है आपने महंगाई के साब से planning करी हो तो अब मेंगाई कम हो गई हो सकता है आपने बूम या रिसेशन के टाइम में प्लानिंग करा हो इंफलेशन के टाइम में प्लानिंग करा हो तो डिफलेशन आ गया तो उसके साब से प्लानिंग करेगी क्योंकि हमारा बेजिस एंवारोमेंट जो है वो change होता रहता है तो यहां क्या लिखा है कि सर जो भी हम plan develop करते हैं उसका एक time होता है एक महीने के हिसाब से तीन महीने के हिसाब से एक साल के हिसाब से हमारी planning होती है यानि planning हमें change गरनी पड़ती है अब मैं बात करूँ इसके कुछ features के जब भी मैं features की बात करूँगा तो features को हम nature भी कहते हैं और characteristic भी कहते हैं planning के समसी के न तो यानि कि अगर आपको question में कहता है nature बताईए planning के characteristic बताईए planning के features बताईए planning के तो यानि कि इसके बारा है बात हो रही है सबसे पहला feature है हमारी planning का planning contributes to objective जब भी हम planning कर रहे हैं हमारे mind में एक objective यानि कि जो भी हम काम करेंगे उसका जो end result हमारे आथ में आएगा वो हमारा क्या है objective है यह आपको एक diagram दिख रहा है यह आपको एक mark कर रहा है यह हमारा क्या हमें यहां तक पहुशना है यह हमारा objective है हमें यहां तक पहुचना है, यह मेरा objective है, अब अगर यह objective ही नहीं हो तो planning मैं किसी सी करूँगा, मैं क्या planning करूँगा, यानि कि planning का एक feature है कि planning किसको देखके बनाए जा रहा है, सर objective को देखके बनाए जा रहा है, planning starts with the determination of objective, यानि कि planning starts ही तब ही होता है, जब हमारे mind में कोई objective सेट है कि मुझे यहां पहुचना है मुझे कमपनी की सेल इंक्रीज करनी है मुझे कमपनी का एक्सपेंशन करना है मुझे कमपनी में ज्यादा प्रॉफिट कमाना है यह सब हमारे क्या है objective है इनी objective को माइन में रखते हूँ हम planning start करते है planning start with the determination of objective we cannot think of planning in f7s of objective इस एक है चीज़ितंग आपको objective ही नहीं होगा तो हम planning इस चीज़िंगarem second point planning is primary function of management आपको पता है management क्या होता है management के function क्या हुत है planning organising staff Allez acting यह सब मारे management के functions होते हैं to planning यह primary function होता है management का यानि कि सबसे पहला function जो planning ससंट Oh planning क्या होग Grey Makhan का होगा second feature आपको समझ में आ गया होगा कि sir planning हमारा primary function यानि कि management में सबसे पहला में क्या करनी है planning जब सोचा ही नहीं कहां करना है कैसे करना है कहां जाना है कैसे मुलना है तो हम management में आगे कैसे बढ़ेंगे कि sir planning is the primary और first function to be performed by every manager यानि कि planning एक primary और पहला function है जो हर manager को सबसे पहले perform करना है बिना इस function के हम आगे execute यानि आगे काम नहीं कर सकते है third features प्यारते है इसके pervasive management में भी पढ़ाता कि sir चाए घर हो चाए school हो चाए firm हो चाए बड़ी company चाए government company चाए private company हर company में management की जरूवत है और क्योंकि planning management का यह function है तो planning आपको मालम है कि हमारे business में तीन level होती है top level, middle level, lower level तो planning सिर्फ top level की जिम्मेदारी नहीं है planning सिर्फ middle level की जिम्मेदारी नहीं है planning सिर्फ lower level की जिम्मेदारी नहीं है planning हर level पर जरूवत पड़ेगी planning top level वालों को भी करनी पड़ेगी planning middle level वालों को भी करनी पड़ेगी planning lower level वालों को भी करनी पड़ेगी लेकिन अपने अपने तरीके से तो per basic का मतलब क्या होता है कि sir planning is required at all level of the management planning की जरूरत management के हर level पर है यह सिर्फ top level का function नहीं है ठीक है न fourth feature क्या है planning is futuristic forward looking मतलब आपको मालम है हम जब भी planning करेंगे तो आगे के बारे में ही सोच रहे हैं हम आज क्या हैं और हम आने वाले कल में क्या होना चाहते हैं इसलिए हम planning कर रहे हैं हम past के लिए तो planning करते हैं नहीं planning is never done for the past याने कि planning कभी भी past के लिए नहीं करी जाती आगे के लिए करी जाती इसलिए हम कहते हैं planning एक futuristic या forward looking क्योंकि हम आगे भड़ना चाहते हैं sale increase करना चाहते हैं profit increase करना चाहते हैं goodwill को बढ़ाना चाहते हैं company को expand करना चाहते हैं grow करना चाहते हैं हम forward है या आगे के बारे में सोच रहे हैं तो planning एक futuristic या forward looking है Sir planning is continuous management का भी function था है continuous और planning का भी continuous continuous का मतलब क्या है कि हम जब भी planning करते हैं हमने मालो मैंने कोई planning करी अब मैं नहीं कर रहा planning अब समात वो plan fail हो गया या मैंने जिस environment के लिए वो plan किया था वो environment change हो गया या वो environment खतम हो गया तो मुझे दूसरा plan करना पड़ेगा न तो planning क्या कहता है Sir कि planning एक continuous process है वो कभी end नहीं होता हमें जो मैंने प्लान किया उस plan को successful रखने के लिए मैं बार बार प्लान करता हूं कि इसे और अच्छा और अच्छा और अच्छा कैसे किया जाए example देखिए planning is never ending और continuous process planning एक कभी ना खतम होने वाली है continuous process क्यों क्योंकि जब आपने plan बना लिया अब आपको उस plan में यह देखते रहना है कि अगर environment चेंज हो रहा है अगर technology चेंज हो रही है बाहर का बातावन चेंज हो रहा है तो मेरे plan पर कोई असर पड़ेगा और अगर है तो मैं उसकी जगए कोई दूसरा या best पर select करूंगा for example आप inflation चल रही थी और inflation के साबसे आपने company की planning करी अक्समाती deflation start हो गई तो अब आपको plan क्या करना पड़ेगा change करना पड़ेगा तो planning क्या है हमारी continuous process है 6. Planning involves decision making इसका मतलब क्या है जब भी हम planning करेंगे हमारे पास में अलग-अलग alternative होगे अलग-अलग alternative का मतलब अलग-अलग option हमारे पास 4 राष्टे होंगे हमारे पास पांच रास्ते होंगे हमारे पास दो रास्ते होंगे क्योंकि अगर हमारे पास alternative है तब ही तो हम planning करेंगे कि यार ये वाला idea अच्छा है कि यार ये वाला idea अच्छा है कि यार ये वाला idea अच्छा है या हमारा ये वाला idea अच्छा है अगर हमारे पास alternative भी नहीं है अगर हमारे पास option नहीं तो हम planning किस बात की करेंगे हम तो अगर हमारे पास एक alternative है यानि एक choice है तो उसी को करेंगे न काई बात की planning तो planning function is needed only when different alternative are available planning जब ही आपको जबत पड़ेगी जब आपके पास अलग-अलग alternative available है क्योंकि आप plan करके पता लगाते हो कि यार ये सही रहेगा या ये सही रहेगा या ये सही रहेगा या ये सही रहेगा and we have to select most suitable alternative उन चारों में से या उन दसों में से उन बीसों में से सबसे भड़िया जो आपके लिए option रहेगा हम उसको select करते हैं उसके बाद planning का हमारा last feature है वो है planning is a mental exercise ये आपको नाम से सुझ में आ रहे हैं planning दिमाग से करते हैं तो ये हमारी एक mental exercise है यानि कि इसमें आपको ज़्यादा सोचना पड़ता है अच्छी से सोचना पड़ता है ठिंक करनी पड़ती है तो ये हमारी एक दिमाग की exercise है जिसे हम कहते है planning is a mental exercise it is mental exercise क्यों? planning is a mental process which requires higher thinking उसमें आपकी thinking अच्छी होने चीए उच्छे level की that is why it is kept separate from operational activity planning एक mental exercise है इसी दिए इसे operational activity से अलग रखा गया है Taylor जी ने तो ये teachers हो गए हमारी nature हो गए अब planning की importance क्या है क्यों हमें जरुवत है planning की यानि की importance and significance of planning question में चाहिए आपसे importance पूछे या significance पूछे मतलब एक ही है point एक ही है सबसे पहला point sir planning provides direction planning से हमें ये मालुम रहता है कि हमारे employee को हमारी company को हमारे managers को कैसे कैसे काम करना है पहले क्या काम करना है उसके बाद क्या करना है उसके बाद क्या करना है for example जब हम एक city से दूसरी city में जाते है तो आपने देखा होगा वहाँ board लगे होते है for example हम देली जा रहे है हम देली के लिए निकले हमें नहीं मालुम पढ़ रहा कि यार कैसे जाना है बोड लगा होता है देली इतना किलोमीटर आगे से लेफ्ट लीजिए फिर हमने लेफ्ट लिया देली इतना किलोमीटर सीधे चलिए फिर हम सीधे गए देली इतना किलोमीटर राइट हैंड मोल लीजिए यानि कि क्या है यह हमें direction मिल रहा है और management में business में हमें दिशा कौन दिखाती है planning तो planning में क्या लिखा है sir कि planning is concerned with pre-determined course of action planning क्या है पहले से हमें क्या काम करना है वो चीज it provides the direction to the efforts of employment यानि कि जितने भी हमारे employee हैं उनके efforts को उनके काम को दिशा दिखाता है कि भई आपको काम अपना इस तरीके से करना है planning makes clear what employee have to do how to do planning से यह मालूम परता है employee को clear होता है कि उनको क्या करना है कैसे करना यह मैंने example दिया है वही किलोमीटर वाला जो board लगे होते हैं direction मिल रहा है second point है planning reduces the risk of uncertainty यह चीज जियान रखना planning reduces यानि कि अगर हम कोई काम या अपना business planning से कर रहे हैं तो हो सकता है future में होने वाली uncertainty का मतलब क्या है आपने 50,000 रुपे लगा कर business start किया अब यह risk रहता है कि यार यह 50,000 रुपे मेरे cover हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे अगर वो आपने काम planning से किया है अच्छी planning से किया है तो हो सकता है आपको 50,000 cover हो जाएं या हो सकता है cover नहीं हो पाएंगे तो थोड़ा बहुत नुक्सान हो लेकिन अगर आपने planning से नहीं करा तो हो सकता है risk पूरा हो पूरा गाटा हो तो अभी भी मैं line कह रहा हूं planning reduces the risk of uncertainty risk को reduce करता है risk खतम नहीं करता planning से हमारा risk खतम नहीं होता कम हो जाता है uncertainty का मतलब आपको मार्केट किस चीज़ का चल रहा है अभी आपका product कितना बेच सकते हैं कितनी sale को बढ़ा सकते हैं market में लोग क्या demand कर रहे हैं तो इससे आपके होने वाले risk कम हो जाता है तीसरा planning reduces overlapping and wasteful activities आपको मालुम है किस department में कितने employee की कितने machines की कितने इंसानों की जरूरत पड़ेगी क्योंकि हमने planning करी है और अगर आप कोई भी काम planning से करते हो कि तो जो आपका extra काम extra पैसा लगा दिया extra employee रग दिये extra work हो गया ये कम हो जाता है यानिकि planning reduce overlapping यानिकि जो overlapping हो जाती ज्यादा काम हो गया ज्यादा पैसा लगा दिये ज्यादा machine लगा दी ये कम हो जाती है wasteful activities कम हो जाती है क्यों कि हमने proper planning करी है हमें इतना ही काम करना है तो हम इतना ही करेंगे fourth planning promotes innovative idea मैंने बताया था कि planning एक mental exercise है और जब हम mental exercise करते हैं तो हमें काम करने के नए नए तरीके नए नए ideas नए नए method नए नए procedure माइंड में आते हैं और उसी के साफ़ से हम काम करते हैं तो planning हमारा क्या करता है हमारे innovative ideas को promote करता है क्या लिखा है इसमें कि sir planning requires high thinking planning के लिए हमें high thinking रखनी पड़ती है और यह intellectual process mental exercise होती है इसी लिए यहाँ ज़्यादा scope होता है हमें एक अच्छा idea find करने का method find करने का procedure find करने का एक particular job को perform करने के लिए यानि कि अगर हम किसी job को perform करने वाले हैं और हमने proper planning करी है तो हमारे पास एक better idea हो सकता है better method हो सकता है better procedure हो सकता है ज़्यापको करने के लिए planning facilitate decision making इसका मतलब क्या होता है planning facilitate decision making हमने पहले ही planning करी है कि हमें काम को ऐसे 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 करना है और अगर कोई काम delay होता है तो उसके लिए हमें यह करना है क्योंकि हमने planning करी है तो इसमें जितने भी हमारे decision होंगे काफी fast होंगे अगर हमारा कोई काम रुक गया तो हमें मालूम है कि उस काम को खतम करके आगे क्या करना है क्योंकि हमने proper planning करी है तो planning facilitate decision making six ते आपका planning established standard for controlling मतलब आपने सोचा था कि हमें 100 units produce करने है और आपने देखा कि 80 ही हो पाए तो अब आप कुछ ऐसी planning करोगे कि 20 का gap रह गया यह 20 का gap कैसे ना कैसे fill हो जाए लेकिन अगर planning ही नहीं करी आपको मालूम ही नहीं कि कितने goods produce करने थे तो हमारा क्या होगा आप control नहीं कर पाऊगे नुकसान में चले जाओगे तो planning established standard for controlling यानि कि कोई गड़बर हो जाती है या अच्छा काम हो जाता है तो सब control कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास proper planning है लास्ट है आपका focus attention on objective of the company मैंने आपको शुरूबात में ही बताया था कि planning क्या करती है planning objective में contribute करती है planning study जब हो ही जब हमारे पास हमारी company का objective था इसरह हम भी यहां stand करते हैं और हम वहां पहुँचना चाहते हैं तो हमारा planning में main focus का होता है company के objective पे तो पेटा आज की वीडियो में इतना ही आज हमने planning की introduction फड़ दिया meaning फड़ दिया importance फड़ दिया features फड़ दिया अगली वीडियो में हम planning की limitations start करेंगे और planning की process start करेंगे ठीक है ना वीडियो जावगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को जादे जादे लाइक करना share करना चैनल को subscribe करना और जो लोग मेरी membership join करना चाहते हैं membership भी join कर सकते हैं उसके भी काफी अच्छे अच्छे benefits हैं सब्सक्राइब commerce गुरूजी commerce गुरूजी के लिए बोल